जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 8 अक्टूबर के कन्या राशिफल के बारे में। आज अश्विन मास के शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है, जो कि विजयदशमी के नाम से प्रसिद्ध है। नवरात्रि के नौ दिन समाप्त होने के बाद दसवें दिन ये विजयदशमी मनाई जाती है, जो बुराई पर सत्य की जीत है, धर्म और अच्छाई की विजय का प्रतीक दिन माना जाता है। इस दिन भगवान श्री राम ने रावण और देवी दुर्गा ने महिषासुर का वध किया था और सत्य की रक्षा की थी। आज का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। हनुमान जी की पूजा के लिए भी आज का दिन बहुत शुभ माना जाता है और सभी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए विजयदशमी पर बहुत से उपाय किए जाते हैं। सुंदर कांड किया जाता है, राम रक्षा स्तोत्र का पाठ किया जाता है। बहुत शुभ आज का दिन है और इस शुभ संयोग में आज कन्या राशि वाले जातकों के लिए कैसा समय रहेगा, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आज बहुत सी चीज़ें आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ाना चाहेंगे, जैसे आपके रिश्ते, आपका व्यवसाय, सभी को आप आगे बढ़ाना चाहेंगे। साथ ही आज आपका दिन रोमांच से भरा हुआ रहेगा। आज आपका मन जो कुछ भी करने को करे वो आप बेखौफ करें। आज का दिन आपका है, आप बिना कुछ सोचे आप अपने सभी कार्यों को कर सकते हैं। जिस इंसान को आप पसंद नहीं करते वो आपकी आंखों में कांटे की तरह भी चुभ सकता है। ध्यान रहे, गलत व्यवहार ना करें। हमेशा खुद को नकारात्मक लोगों से आप बचा कर रखें और इस बात का ध्यान रखें उनके नकारात्मक व्यवहार का प्रभाव आपके ऊपर ना हो। बस अपने काम पर ध्यान दें, ऐसे लोगों से बचकर रहें जो आपकी पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं, आपके काम को बिगाड़ सकते हैं। आज का दिन कई मायनों में आपके लिए बेहद अच्छा रहने वाला है। रुपए पैसों की तरफ से भी आज का दिन अच्छा रहेगा और किसी बात को लेकर दुविधा में भी रह सकते हैं, यानी किसी निर्णय को लेकर दुविधा में रह सकते हैं कि निर्णय लेना सही है या गलत है। तो अपने बुज़ुर्गों से राय मशवरा लें। अगर किसी ऐसी बात पर आप अटक जाते हैं, निर्णय लें या ना लें, तो बुज़ुर्गों की राय हमेशा सही होती है। तो अपने बड़ों की राय लेकर आप उस दुविधा से भी निकल सकते हैं। पारिवारिक जीवन के लिए आज का दिन अच्छा है। आज आप कहीं शाम को बाहर जा सकते हैं, कहीं घूमने आज आप जा सकते हैं। आज का दिन कई मायनों में आपके लिए शुभता लेकर आने वाला है। वहीं दोस्तों, आज का दिन अगर आपको कहीं नीलकंठ का पक्षी दिन जाए, दिख जाए, जो भगवान शिव का प्रतिनिधि माना जाता है, तो आपके जीवन में भाग्य उदय हो सकता है, धन धान्य सुख समृद्धि की प्राप्ति भी हो सकती है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।